हेलो फ्रेंज वाकम टो माई चैनल मॉस्कीज किचेन वी लोग्स तो अपने किचेन से आप लोगों के लिए एक और न्यू स्नेक्स रेसिपी लेकर आ गई हो जिसका नाम है रंगिला अंडा बॉम एक यूनिक से नेम वाली बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी और डिलिशुस से स् सिर्फ दो इंग्रिडियन्ट से जटपट बनकर तयार हो जाती है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं उससे पहले एक चोट इसी रिक्वेस्ट चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए बेल एकन प्रेस करना बिलकुल भी ना भूले तो ये दो इंग्रिडियन्ट हैं बॉ कर सकते हैं यानि के तीन बॉयल पटेटोज भी ले सकते हैं तो एक बड़ा बाउल खाली आपने लेना है इस तरीके से और इसमें हम सबसे पहले ये बॉयल अपने पटेटोज जो है वो डाल लेंगे साथ ही फाइनली चॉपड ग्रीन कोरियंडर इसमें एट कर लेंगे बहुत अच्छा रेट कलर भी देती है साथी वान स्पून गरम मसाला पाउडर एंड वान स्पून चार्ट मसाला पाउडर अब इन सभी को हम अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेंगे बहुत अच्छे से आपने इन बॉयल पटेटोज को मैस कर लेना है तो यहां पर यह अब इसमें जाएगा पिंच ओफ सॉल्ट एंड साथ ही हम इसमें एड करेंगे पिंच ओफ ब्लैक पैपर पाउडर अब थोड़ा सा पानी डालकर हम एक थीक स्लरी रेडी कर लेंगे हमें ज्यादा पतली स्लरी नहीं बनानी है थोड़ी से थीक ही रखना है तो यहां पर आ एक परफेक्ट कंसिस्टेंसी वाली स्लरी हमारी रेडी हो गई है तो स्लरी बिलकुल रेडी है हमारा जो बॉइल डालू का मसाला था वो बिलकुल रेडी है बॉइल डेक रेडी है और साथ ही हमें इसमें चाहिए ब्रेट क्रम्स तो ब्रेट क्रम्स मार्केट में इसली आप घर पर भी बना सकते हैं और अगर आपके पास नहीं है ब्रेड क्रम्स तो आप सुजी का इस्तमाल यहां पर कर सकते हैं यानि के रवा तो अब हमने एक बॉइल डैग लेना है और उसके चारो तरफ हमने ये बॉइल डालू का जो मसाला हमने रेडी किया है उसे लगाना ह तो इस बॉइल डैग को अच्छे से हमने चारो तरफ से कवर कर लेना है कहीं से भी बॉइल डैग नहीं दिखना चाहिए अदरवाइस वो जब फ्राई होगा तो फटने के चांसिस रहते हैं तो अच्छे से आपको हर जगह से बॉइल डैग को पैक कर लेना है अच्छे से क बॉम अपने रेडी कर लेंगे और उसके बाद आगे की प्रोसेस आपको बताती हूँ तो यहां पर आप देख सकते हैं चारो ही बॉम हमारे बिल्कुल रेडी हो गए हैं और अब मैंने एक बॉम ले लिया है और इसे अब मैं डिप करूँगी हमारी स्लरी में तो इस बाउल को हम लेंगे और इसमें हम यह जो हमारा अंडे और आलू का बॉम है इसे डाल लेंगे और हर तरफ से स्लरी में अच्छे से डिप करेंगे और उसके बाद इसे हम अपने ब्रेड क्रम्स में डाल लेंगे तो जैसा कि मैंने आपको बोला अगर breadcrumb sub-level नहीं है तो आप सूजी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं यहाँ पर तो हर जगह से अच्छे से क्योंकि जो slurry है वो उसमें जाकर इसी लिए डाला जाता है जिससे की जो breadcrumb है इसमें अच्छे से चिपक जाएं तो यहाँ पर बहुत अच्छे से हमने breadcrumb इसमें लगा लिया है आप देख सकते हैं और अब हम इसे निकाल कर साइट कर लेंगे और इसी तरीके से हमें सारे जो boiled egg के बॉम बना कर ready किये हैं उन्हें हम पूरा ready कर लेंगे तो आप देख सकते हैं चारो ही बॉम हमारे ready हैं बस अब दे रही है fry करने की तो oil जो है already मैंने heat करने के लिए रख दिया था और at a time इसमें two ही बॉम आ सकते हैं तो depend करता है आपके कड़ाई या fry pan के size पर तो यहाँ प हैं और इन्हें मैं निकाल रही हूँ और इसी तरीके से हमें बाकी के बचे हुए दो भी fry कर लेने हैं तो basically मैं आप लोगों को fry करके दिखा रही हूँ बट मैं जब भी इन्हें बनाती हूँ तो मैं air fryer के अंदर बनाती हूँ जिससे कि इन्में oil ना रहे तो यह bomb बिलकु करके आपने knife से इसे cut करना है two pieces में serving plate जो है वो बिलकुल ready है इसमें हम इसे serve करते हैं और यह देखिए इस तरीके से इन्हें अच्छे से मैं प्लेटिंग कर लेती हूँ पहले एंड उपर से थोड़ा सहम green coriander जो होता है उससे garnish कर लेंगे तो friends finally हमारा रंगिला अंदा बॉम यह colorful egg बिलकुल ready है खाने के लिए तो आप भी बनाईए इसे try करिए इस recipe को 5 minute snacks recipe है और अगर पसंद आया है वीडियो को like करिए and first time visitor है चैनल सब्सक्राब करना बिलकुल बिना जड़ता बुलले